हेलो स्टुडेंट्स आज हम विए सेकंड सेमेश्टर के होम साइंस के पेपर टेक्स्टाइल की फर्स्ट इनिट जिसमें हमारा टेक्स्टाइल की टर्मनलोजी है उसमें के बारे में हम जानेंगे तो जो हमारा एक्जाम पैटर्ण है जो कि आपका सेकंड सेमेश्टर हम साइंस के रहेगा वह ऑप्जेक्टिव टाइप्स का होगा जिसमें आपके टर्मनलोजी से समद्दित काफी कॉस्टिंज आपके पूछे जाएंगे तो इनमें जो हमारा कॉटन यानि कपास है उससे रिलेटेट कॉस्टिंज ज्यादा पूछे जाने की संभावना है जिसमें कि आपके कपास का पौधा कैसा होता है जैसे कि कपास के पौधे में के जो गोई होते हैं वो क्या होते हैं इन्हें किस रूप में हम प्राप्त करते हैं ये सारी चीज़ें आप से पूछी जाएगे तो सबसे पहला हमारा जो point है वो होते हैं कोई तो कपास का जो फूल होता है उसका जो फूल होता है उससे हम प्राप्त करते हैं ये रिशा जिसके छोटे रेसे को हम stable कहते हैं और बड़े रेसे को हम flamen कहते हैं तो इसका जो फल होता है जो कपास का जो फल होता है पहले फूल लगता है उसके बाद जो फल लगता है तो इसको हम बोलते हैं कोई और ये कोई हमीशा कपास के ही होते हैं फिर दूसरा जो हमारा पॉइंट है वो होता है गांट लगाना अगर आपसे पूछा जाता है कि गांट लगाने से आपका क्या तातपर है अगर आपसे पूछा जाता है कोई से आप क्या समझते हैं या कोई से आपका क्या तातपर है तो आप बता देंगे कि कोया जो होता है या आपस के पौधे का फल होता है।cciones which of this काटर लगाना किसे कहते हैं या Khas और चार ऑक्सं दिये जा जाते हैं। तो इसमें ऊप कि पर करेंगे कि जब कॉपास के रैसे होते हैं। उनको फेले बांदा जाता है। उनके गठर बनाए जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं गाथ लगाना फिर एक प्रासेस इसमें एक और होती है कंगी गारना जिसके क्या होता है जो कपास के हैं तो कुछ Ses में बड़े होते हैं तो इन छोटे बड़े रेशों कोपास कटने के लिए Vince लिए तो इन गस you को सुलढ़ाया जाता है तो छोटे रेशे अलग हो जाते हैं और बड़े रेशे अलग हो जाते हैं जिन्हें हम भोगते हैं कंगी करना अगर आपसे पूछा जाता है कि कॉम्बिंग से आपका क्या तातपर है या कंगी करना से आप क्या समझते हैं तो आप बताएंगे कि जाता है तो यह तुछ प्रॉसफ बसका निर्मार करते हैं तो उस प्रॉसेस को हम रोटे हैं कताई तो यह तो हुँए आपके कपास से र्रead कुछ points जो आफके महत्ववोर हैं और इसममें आफके जरूर में पूछन कोई क्या था क्रूप करने का प्रतिया प्रहुंच चेह तो क्या होता है कि जब किसी रेज्चे को फिर अजय को अपनी एक इसके आका ठीचा, उसके कहा जाए कि है कि हुषकी एक सेहन सील छामत एक ये की छाम्त होती अगर उस रेज्चे को खीच यह ब्हुता होती है और उसके उपरांग वांचित इसत्थिती इसके बात करते हैं प्रतिषकन्दथा Take पर रिती बतैक्विक्रीच्टा के बात करते हैं गर्वार रूप से अब आपने मूल रूप में हो जाते हैं 20 की परटि depoca pu honor lol तो इसमें से जो सही होगा आपको ठीक करना पड़ेगा या वह ऐसे भी दे सकते हैं कि रेशों का मूल रूप से पापस गिरहर करने की छमता होती है तो आप उसमें अगर पूछा रहता है प्रितिसकंदता लिग दिया परिसज्जा लिग दिया वस्त वड़ांक लिग दिया सही प्रितिश कंदता है। इसके बारें हम नेक्शंट स्बाद करें कि परिसज्ज्ज्जा होगी है यह फिनेसिंज्ज्ज क्या होती हいます तो जब वस्तर वाया हुता है घ्ल नभी नभी दलाओं के लिए बी wenn इस में इसमें मcause कि यह integrity रहते हैं कर दघ कर लगें आते होता है है जो परिसज़्जाइं की हैं वो हमारी Wennasus कहलाती है जिसमें कि आपके बहुट सारी परिसज़्जाइं होती हैं जैसे एक के विए इस्तुरी करना दूसरा अब के उसमें भुलाई भेरेंजन आ जाएगा मर्सराइजिंग आ जा Будआईंगे अपना परिसज़्जाओं का गुडांग से तो जो पुछा जा सकता है कि पुछ थागों में कपड़ों की संख्या से आप क्या अतात पर है यह से क्या कहते हैं तो इसे हम कहते हैं वस्त्र गुडांग तो यह आपके कुछ तर्मिनलोजी में इसमें बहुत सारे हैं जो आपको जानने जरूरी है और यह आपके जो पॉस्चन आएंगे अब्जेक्टिव वाले उनसे यह बनेंगे उनमें यह पूछे जाएंगे तो इनको आपको बहुत ही काईदे से पढ़ना है ताकि पेपर आपका बहुत अच्छे से जाये और आप अच्छे नब्रों से पास हो सकें तो थांक यूँ